दोस्तों, आप सभी बिहार पुलिस फायरमैन परीक्षा रिजल्ट का बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं, तो फाइनली अब आपका इंतज़ार खत्म हो गया है। कट ऑफ के बारे में भी आप लोगों को बताने वाले हैं और फिजिकल कब से शुरू होगी तो सभी चीज़ों के बारे में आप लोगों को बताने वाले हैं। आप देखिएगा दोस्तों, तो बिहार पुलिस फायरमैन परीक्षा का जो एग्ज़ाम लिया गया था आज से ठीक पाँच महीने पहले, और पाँच महीने कंप्लीट हो गया, फिर भी अभी तक रिजल्ट नहीं दिया गया है। तो फाइनली अब आपका इंतज़ार खत्म हो गया है। ये जो भर्ती आई थी फरवरी 2021 में, और आप देखिएगा तो लगभग डेढ़ साल कंप्लीट हो गया है। डेढ़ साल कंप्लीट होने के बाद भी अभी तक लिखित परीक्षा का रिजल्ट नहीं आया है। लिखित परीक्षा का रिजल्ट आने के बाद फिजिकल होगा, फिजिकल के बाद फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, फिर इसके बाद मेरिट लिस्ट जारी किया जाता है। तो अभी भर्ती में और अधिक समय लगेगा। और इसमें रिजल्ट में देरी होने का सबसे बड़ा जो कारण है दोस्तों, यहाँ पर हुआ क्या है कि एक सौ चौरानवे अभ्यर्थियों का ओ एम आर सीट गायब हो गया है। इसके बारे में आप सभी को पता ही होगा। और इससे पहले ही मद्य निषेध सिपाही की छिहत्तर, मद्य निषेध सिपाही की तीन सौ पैंसठ पदों पर दिसंबर 2021 में भर्ती आई है। तो ये भर्ती पूरी तरीके से कंप्लीट हो गया है। मई में ही इसका फाइनल रिजल्ट पाँच महीने में दे दिया गया। लेकिन फायरमैन की इससे एक साल पहले जो भर्ती आई थी अभी तक ये पेंडिंग ही चल रहा है। तो दोनों का जो एग्जाम देखिएगा तो एक एक महीने के अंतराल में लिया गया था। मद्य निषेध सिपाही का सत्ताईस फरवरी को एग्जाम लिया गया था और फायरमैन एग्जाम फायरमैन का जो है सत्ताईस मार्च को एग्जाम लिया गया था। तो सत्ताईस फरवरी वाला एग्जाम का रिजल्ट भी आ गया और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, फिजिकल सब कुछ होकर के ज्वाइनिंग भी हो गया। ट्रेनिंग पर भी सभी कैंडिडेट चले गए। और फायरमैन का सत्ताईस मार्च 2022 को जो एग्जाम लिया गया था ये अभी तक पेंडिंग है। और अभी दोस्तों जो मद्य निषेध सिपाही की जो छिहत्तर पदों पर भर्ती आई है, अगर आप भी सीरियस है जॉब के प्रति, चाहते हैं कि चार पाँच महीने में नौकरी लग जाए, तो इस फॉर्म के लिए आप ज़रूर फॉर्म भर दीजिए। इसमें सीटों की संख्या में लगभग 100 प्लस सीट और वृद्धि होगी। विज्ञापन में लिखा हुआ है कि सीटों की संख्या में वृद्धि हो सकती है, तो ज़रूर सीट बढ़ेगा। ये जो सीट था ये जून का ही सीट था और इसके बाद अगस्त में जो भर्ती दिया गया है तो नोटिफिकेशन में ये मेंशन कर दिया गया है कि 2 अगस्त 2022 नोटिस के अकॉर्डिंग सीटों की संख्या में वृद्धि होगी। तो आप लोग इस एग्जाम का बेहतर तरीके से तैयारी करके दीजिए। अब पहले के अनुसार नहीं रहा है कि क्वेश्चन पेपर लीक आंसर की वायरल होगा जिससे कटअप बहुत अधिक चला जाएगा। इसमें लगभग आपका अस्सी क्वेश्चन सही हो जाएगा, निगेटिव मार्किंग नहीं है तो आसानी से रिजल्ट हो जाएगा। अब बात करते हैं फायरमैन की, तो फायरमैन का रिजल्ट कब आएगा? तो फायरमैन में हुआ क्या है दोस्तों कि एक सौ चौरानवे अभ्यर्थियों का ओ एम आर सीट गायब हो गया था और इसको लेकर फिर से आप देखिएगा तो एग्जाम लिया गया है अट्ठाईस अगस्त 2022 को। अट्ठाईस अगस्त वाला एग्जाम हो गया है। ये पटना के एक सेंटर पर लिया गया है, मुजफ्फरपुर से सॉरी बेतिया से ये कॉपी गायब हुआ था एक सौ चौरानवे अभ्यर्थियों का, और फिर इसका पटना में एग्जाम लिया गया, एग्जाम कंप्लीट हो गया। अब आपके मन में ये होगा कि एक महीने दो महीने का समय फिर से लग जाएगा क्योंकि फिर से एग्जाम लिया गया, तो ऐसा नहीं है दोस्तों, आपका फाइनली अब इंतज़ार खत्म हो गया है। और अगर आप छिहत्तर पोस्ट के लिए फॉर्म भरे हैं तो बेहतर तरीके से तैयारी के लिए जाइए, फटाफट एप्लीकेशन से जुड़ जाइए।
बहुत ही बेहतरीन कोर्स उपलब्ध है और इसमें सीटों की संख्या में ज़रूर 100 वृद्धि होगी, लगभग 200 पदों पर यह भर्ती रहने वाली है। तो बहुत ही कम प्राइस पर आप फटाफट एप्लीकेशन से जा कर के कोर्स ज्वाइन कर लीजिए, जिसमें आप लोगों को पूरी तैयारी के साथ साथ जो पैटर्न है उसी पैटर्न पर प्रैक्टिस सेट भी प्रोवाइड करवाएंगे और साथ में आप लोगों को पिछले पंद्रह साल का जो भी क्वेश्चन है सभी आप लोगों को मिल जाएगा। सीएसबीसी के द्वारा जो भी एग्जाम लिया गया सभी एग्जाम का क्वेश्चन बैंक भी इसमें आप लोगों को मिल जाएगा। तो बेहतर तरीके से तैयारी करके एग्जाम दीजिएगा तो फाइनली आपका सिलेक्शन हो जाएगा। अब रिजल्ट की बात करें दोस्तों तो रिजल्ट जो है एक ही सप्ताह में आ रही है, अब आपको बहुत ज़्यादा इंतजार नहीं करना पड़ेगा। तो 27 मार्च 2021, 27 मार्च 2022 को जो एग्जाम लिया गया है तो इस एग्जाम के लिए टोटल जो एडमिट कार्ड जारी हुआ था छः लाख नब्बासी हज़ार पाँच सौ चौरानवे। आप देख सकते हैं कितना अधिक कैंडिडेट था। तो छः लाख नवासी हज़ार पाँच सौ चौरानवे जो कैंडिडेट है इसमें से लगभग सत्तर प्रतिशत उपस्थिति रही है। तो सभी का O M R sheet scanning सब कुछ पहले ही हो गया था। इसके बाद O M R sheet scanning के समय में ये पता चला कि जो एक सौ चौरानवे अभ्यर्थी अपीयर हुए हैं अटेंडेंस सीट से पता चला कि यहाँ पर अटेंडेंस तो बना हुआ है लेकिन ओ एम आर सीट इसका है ही नहीं एक सेंटर का। तो फिर से यहाँ पर एफ आई आर किया गया, जांच ये सब हुआ लेकिन नहीं मिला। तो नहीं मिलने के बाद फाइनली ये डिसाइड किया गया सी एस बी सी की ओर से कि सभी एक सौ चौरानवे अभ्यर्थियों का दोबारा एग्जाम ले लेते हैं। अब इस एग्जाम में जो भी अपीयर होंगे फिर जो भी इसका रिजल्ट बनेगा, मार्क्स आएगा, दोनों को कंबाइन करके रिजल्ट देंगे। तो अट्ठाईस तारीख को एग्जाम लिया गया और एक सौ चौरानवे अभ्यर्थी है तो O M R sheet scanning करने में ज़्यादा इसमें समय नहीं लगेगा, तीन से चार घंटे में कंप्लीट हो जाएगा, यानी एक दिन से भी कम का समय है। तो फाइनली ये सब अब हो गया होगा O M R sheet scanning सब कुछ सारी प्रक्रिया। अब इसके बाद क्रॉस चेक किया जाएगा, इसमें जो भी कैंडिडेट एक सौ चौरानवे में अच्छा मार्क्स आया होगा मैक्सिमम एक दो का रिजल्ट इसमें से होने वाला है। वैसे भी दो चार सौ पे एक कैंडिडेट दो कैंडिडेट का रिजल्ट इस तरह से होता है। जो भी दो चार कैंडिडेट का मार्क्स अच्छा आया होगा इस पीडीएफ में शामिल किया जाएगा और इसके बाद रिजल्ट दे दिया जाएगा। तो रिजल्ट आप लोगों का दोस्तों दस तारीख तक आ जाएगा, दस से बारह तारीख तक आ जाएगा, इससे अधिक देरी नहीं होगा। और सबसे बड़ी बात है फिजिकल को लेकर कि फिजिकल की प्रक्रिया कब से शुरू होगी, आप लोगों को कट ऑफ के बारे में भी बताने वाले हैं। तो रिजल्ट इसका दिया जाएगा इसी महीने में दस से बारह तारीख तक आएगा। और सी एस बी सी का पैटर्न देखिएगा तो फिजिकल में आप लोगों को बहुत अधिक समय नहीं दिया जाएगा, लगभग एक महीने का समय मिलेगा, यानी अक्टूबर में हर हाल में इसका फिजिकल ले लिया जाएगा। दुर्गा पूजा के बाद पाँच तारीख को दशहरा कंप्लीट है, यानी दस बारह तारीख से फिजिकल ले लिया जाएगा और दस दिन में ये फिजिकल कंप्लीट हो जाएगा, तो यानी दिवाली से पहले इसका फिजिकल भी कंप्लीट कर लिया जाएगा। तो आप लोगों को बहुत अधिक समय नहीं मिलने वाला है। अभी जो कट ऑफ बताने वाले हैं इस अकॉर्डिंग आपका मार्क्स है, तो आप बेहतर तरीके से तैयारी कर लीजिए फिजिकल का। मेरिट आपका फिजिकल में मार्क्स के अनुसार ही बनने वाला है। कटअप की बात करें दोस्तों कैटेगरी वाइज, तो अगर आप मेल है पहले मेल का सुन लीजिए यहाँ पर। तो अगर आप जनरल कैटेगरी से आते हैं, अगर आपका अठहत्तर से अस्सी मार्क्स है तो रिजल्ट बिल्कुल आपका आ जाएगा। अस्सी प्लस वाले बिल्कुल श्योर रहिए कि आपका हर हाल में रिजल्ट आ रहा है। इसके बाद बात करते हैं बीसी कैटेगरी, तो बीसी से अगर आप आते हैं तो छिहत्तर से सतहत्तर क्वेश्चन अगर आपका सही हुआ है, इसमें निगेटिव का कोई प्रावधान नहीं है, छिहत्तर सतहत्तर क्वेश्चन सही है तो बिल्कुल आपका रिजल्ट आ जाएगा। इसके बाद ईबीसी की बात करें तो तिहत्तर से चौहत्तर क्वेश्चन तक।
तिहत्तर से लेकर के चौहत्तर क्वेश्चन तक अगर आपका सही हो रहा है तो बिल्कुल आप फिजिकल का बेहतर तरीके से तैयारी कीजिए। इसके बाद ईडब्ल्यूएस की बात करें तो ईडब्ल्यूएस में अगर आपका लगभग तिहत्तर क्वेश्चन सही है तो बिल्कुल आपका रिजल्ट आ जाएगा। एससी की बात करें तो एससी में यहाँ पर कम कटअप जाएगा छियासठ, और फिर एसटी कैटेगरी की बात करें तो एसटी में कटअप अधिक रहेगा क्योंकि सीटों की संख्या में बहुत कमी रहता है। ईबीसी और ईडब्ल्यूएस के बराबर एसटी का भी कटअप रहेगा। ये हो गया मेल का कटअप। अब बात करते हैं फीमेल की कटअप की। तो फीमेल अगर आप हैं तो फीमेल के लिए बात करें जनरल के तो छियासठ से सड़सठ क्वेश्चन अगर आपका सही है तो बिल्कुल रिजल्ट आ जाएगा। इसमें ये नहीं है कि अस्सी पचासी कटअप चला जाएगा, फीमेल का तो कटअप डाउन ही रहता है और पुरुष अभ्यर्थियों में भी ये नहीं है कि पचासी चला जाएगा, रिजल्ट भी अच्छा खासा दिया जाएगा, लगभग बारह हज़ार कैंडिडेट का रिजल्ट दिया जाएगा, तो इसलिए बहुत अधिक कटअप नहीं जाएगा। कटअप इससे भी कम रहता। कुछ सेंटरों पर न्यूज़पेपर में भी न्यूज़ आया था कि यहाँ पर चीटिंग ये सब चीज़ें हुआ है, इस कारण से थोड़ा सा कटअप हाई गया है, नहीं तो दो तीन क्वेश्चन और इससे डाउन ही कटअप रहता। बीसी की बात करें तो बीसी में यहाँ पर अगर आपका तिरसठ क्वेश्चन सही है तो रिजल्ट आपका आ जाएगा। ईबीसी की बात करें तो ईबीसी में अगर आपका साठ से इकसठ क्वेश्चन सही है तो बिल्कुल आपका रिजल्ट आ जाएगा। इसके बाद एससी की बात करें तो बावन से तिरपन क्वेश्चन अगर आपका सही है तो आप बिल्कुल फिजिकल का अच्छे तरीके से तैयारी कीजिए। एसटी की बात करें तो एसटी में छप्पन, एसटी में सीट कम रहने के कारण से इसका हाई कट ऑफ जाता है। यहाँ पर कट ऑफ के बारे में आपको आइडिया हो गया और आपके पास फिजिकल के लिए जो समय है अभी आपके पास लगभग डेढ़ महीने का समय है, बहुत अधिक समय बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। मध्य निषेध सिपाही तीन सौ पैंसठ पोस्ट में भी एक महीने के अंदर ही फिजिकल ले लिया गया, तो इसमें भी बहुत अधिक समय नहीं दिया जाएगा। कैंडिडेट भी बहुत अधिक नहीं है, बारह हज़ार कैंडिडेट है, लगभग इसका दस दिन फिजिकल चलेगा और दुर्गा पूजा के बाद इसका फिजिकल शुरू किया जाएगा और दिवाली से पहले ही कंप्लीट करवा लिया जाएगा। फिर एक महीने में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करके सारा कुछ करके फाइनल मेरिट लिस्ट इसी साल के लास्ट तक दे दिया जाएगा। ये नहीं कि अगले साल 2023 चला जाएगा, वैसे भी भर्ती में बहुत ज़्यादा देरी हो गया है। और न्यू वैकेंसी की बात करें तो आप सभी बिहार पुलिस कांस्टेबल नई भर्ती का भी बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। हो सकता है कि इसमें आपका एग्जाम खराब चला गया हो, जो खास करके नए स्टूडेंट होंगे तो आपको लग रहा होगा कि इसमें मेरा इतना मार्क्स नहीं आया, अच्छा मार्क्स नहीं आया है, दो तीन क्वेश्चन से रिजल्ट नहीं होगा। तभी मध्य निषेध सिपाही की जो भर्ती आई इसका भी फॉर्म आप भर दीजिए। इससे ये होगा कि आपको पैटर्न के बारे में अच्छे से पता चल जाएगा। छिहत्तर पदों पर भर्ती है और इसमें लगभग एक सौ सीट और जुटेगा, यानी लगभग दो सौ पदों पर यह भर्ती रहने वाली है। तो पाँच गुना इसमें रिजल्ट दिया जाएगा तो लगभग एक हज़ार कैंडिडेट का रिजल्ट दिया जाएगा। और मध्य निषेध सिपाही में अगर पारदर्शी तरीके से कहीं से कोई भी चीटिंग नहीं होता है तो लगभग आप अस्सी क्वेश्चन बना लीजिएगा तो बिल्कुल आपका रिजल्ट हो जाएगा। और वैसे आप बिल्कुल उम्मीद करिए, धीरे धीरे परीक्षा प्रक्रिया में सुधार होता है। पहले क्या होता था कि बिहार पुलिस का क्वेश्चन पेपर सोशल मीडिया पर वायरल हो जाता था, आंसर की वायरल हो जाता था। इस बार मध्य निषेध सिपाही और फायरमैन में ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। और जो थोड़ा बहुत धांधली की ये सब प्रक्रिया है, धीरे धीरे इसमें भी सुधार हो जाएगा, यानी पढ़ने वाले कैंडिडेट का ही सिलेक्शन होगा। तो इसलिए आप लोग इसका फॉर्म भर दीजिए और एप्लीकेशन से जार।
जाकर फटाफट आप बेहतरीन कोर्स ज्वाइन कर लीजिए। इसमें आप लोगों को संपूर्ण तैयारी के साथ साथ प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन भी प्रोवाइड करवाएंगे और प्रैक्टिस सेट भी मिलेगा। जो पैटर्न है हूबहू उसी पैटर्न पर। तो फटाफट आप जुड़ जाइए। और नई वैकेंसी की बात करें तो मद्य निषेध की भर्ती तो आ ही गई है। बिहार पुलिस कांस्टेबल की भी बारह हज़ार प्लस पदों पर भर्ती आ रही है और चौरासी सौ पंद्रह का मेरिट कल बहुत ज़्यादा उम्मीद है कि आ जाएगा। तो कल आप लोगों का चौरासी सौ पंद्रह का मेरिट का भी इंतजार खत्म हो जाएगा। और नई भर्ती की बात है तो इसी महीने के लास्ट तक बारह हज़ार पदों पर भर्ती आ जाएगी। तो इसलिए आप लोग अच्छे तरीके से तैयारी कीजिए, अभी मद्य निषेध का तैयारी कीजिए, फिर बिहार पुलिस कांस्टेबल की भर्ती आएगी। दोनों का पैटर्न सब कुछ सेम ही है। तो यहाँ से आपको दोस्तों अच्छे से समझ में आ गया कि बिहार पुलिस फायरमैन का रिजल्ट कब आ रहा है, कितना क्या कट ऑफ जाएगा, फिजिकल के लिए आप लोगों को कितना क्या कुछ समय मिलने वाला है।